Indian Dalal Street YouTube channel में आपका स्वागत है। आइए देख लेते हैं कल मार्केट में कैसे कामकाज करना है। कल मैंने आपको क्लियर इंडिकेशन दिए थे। एक छोटे गैप डाउन के बाद आपको मार्केट जब भी इस चैनल के आसपास मिलती है, आप छोटा सा एसएल लगा करके एक लंबे कॉल के trade में बैठ सकते हैं। आज मार्केट ने वही किया। उसके बाद मार्केट ने 35,900 के आसपास दो से तीन बार रिजेक्शन लेने के बाद एक लंबी डाउन ट्रेंड की रैली दे दी। मार्केट की एवरेज क्लोजिंग 35,487 के आसपास आती है, जिसकी वजह से जिन लोगों ने भी आज पुट कैरी किया होगा उनको कल 30 से 40 पॉइंट्स का थीटा डिके हो सकता है। आइए देखते हैं कल हमें कैसे कामकाज करना है। कल मार्केट अगर आपको फ्लैट ओपनिंग के साथ मिलती है, आप क्लियरली वहां पे 35,350 का एसएल लगा करके एक पुट के trade में बैठ सकते हैं, जिसमें आपका पहला टारगेट 35,000 होना चाहिए। अगर मार्केट फ्लैट ओपन होकर के ऊपर जाने लगती है, आपको वेट करना पड़ेगा इस पॉइंट के ऊपर। अगर मार्केट 35,820 का टारगेट ब्रीच करती है, उसके बाद आपको एक अच्छी ट्रेंड की रैली मिल सकती है कॉल की तरफ, जिसमें आपका पहला टारगेट 35,990 होना चाहिए। गैप अप के केस में आपको इंतजार करना होगा मार्केट 35,900 के ऊपर जाए और वहां पे 10 से 15 मिनट टाइम स्पेंड करे। उसके बाद आप 10 से 15 पॉइंट्स का एसएल लगा करके एक अच्छे trade के लिए अप ट्रेंड में बैठ सकते हैं। अगर मार्केट गैप डाउन ओपन होती है तो वो काम बिगड़ जाएगा। मैं आपको सजेस्ट करता हूं आप वहां पे मार्केट को अवॉइड करिए। अगर मार्केट दोबारा इस चैनल के अंदर एंट्री लेती है गैप डाउन के बाद, उस केस में आप 35,290 का एसएल लगा करके एक अगेन पुट के trade में बैठ सकते हैं, जिसमें आपका पहला टारगेट 35,000 होना चाहिए। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा। लाइव मार्केट में अपडेट्स पाने के लिए आप हमारे telegram channel को ज्वाइन कर सकते हैं। Thank you.